इसी तरह से इसी में हमें ये दूसरा टूल मिलता है जिसका नाम है मर्ज पीडीएफ फाइल। तो आपकी दो पीडीएफ फाइल को एक पीडीएफ फाइल में मर्ज करने का काम करेगा। देखो, गूगल क्रोम तो आप यूज़ करते ही हो और दिन में कम से कम जितनी भी वेबसाइट्स आप खोलते हो गूगल क्रोम के इस्तेमाल से ही खोलते होगे। लेकिन इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं गूगल क्रोम के ऐसे चार सुपर एक्सटेंशन के बारे में जो आपके काम करने के तरीके में चार चांद लगा सकते हैं और उसको और भी ज़बरदस्त और बेस्ट बना सकते हैं। तो जैसे तीसरा और चौथा वाला जो है वो तो आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है। तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना। आज थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है तो आवाज़ शायद आपको ठीक से नहीं मिल रही होगी, लेकिन फिर भी मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि इस वीडियो में आपको बहुत अच्छे से सारी जानकारियाँ मैं दे दूँ। और अगर कंप्यूटर में आप एक्सपर्ट बनना चाहते हैं हर क्षेत्र में, Word, Excel, PowerPoint, Tally, page maker, Photoshop, Corel Draw, ये जो सारे कोर्स हैं वो हमने इस प्रीमियम Pendrive Course के अंदर दिए हैं। 22 प्लस प्रीमियम कोर्सेज हैं, हिंदी भाषा में है, लाइफ टाइम के लिए हैं और बिना इंटरनेट के आप इनको अपने टीवी में, फ़ोन में, कंप्यूटर में चला सकते हो। इस कोर्स पे अभी 80% की छूट चल रही है, ये केवल आपको चौबीस सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, इससे आप हमारी website P C skill dot in पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर आपको ये कोर्स दिखेगा। एड टू कार्ट आप इसको कर लीजिए और यहाँ पे जो आपको प्राइस दिख रहा है इसमें आप 80% छूट लेने के लिए coupon code P C skill type करिए। इससे जो फीस आपको दिख रही है वो रह जाएगी केवल चौबीस सौ निन्यानवे रुपये। साथ में हमारा कंप्यूटर क्लास भी है, अगर आप बहुत कंप्यूटर चलाते हो तो इसको भी ऐड कर लो और इसके साथ में ये आपको पड़ जाएगा सिर्फ चौंतीस सौ निन्यानवे रुपये का। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे टीम मेंबर मनोज और तरुण से बात कर सकते हैं, उनका नंबर नीचे यहाँ पर मैं दे दे रहा हूँ। और ये जो प्रोडक्ट है इसकी डिलीवरी पूरे भारत में फ्री की जाएगी। तो मैं यहाँ पे गूगल क्रोम में ओपन कर रहा हूँ विकीपीडिया और यहाँ पे एक चैप्टर मैंने कंप्यूटर ओपन किया है। आपको बहुत सारी चीज़ें समझाने के लिए एक एग्जाम्पल के तौर पे इस वेबसाइट को मैं ओपन कर रहा हूँ। तो ये एक्सटेंशंस डाउनलोड कैसे करने हैं? एक्सटेंशन डाउनलोड करने के लिए आपको सिर्फ यहाँ पे टाइप करना है क्रोम वेब स्टोर एंड यहाँ से इसको इस तरह से ओपन कर लेना है। अब जो भी नाम बताता जा रहा हूँ उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप उसको यहाँ पे टाइप करो। यहाँ पे जैसे टाइप करोगे आप उस एक्सटेंशन पे पहुंच जाओगे। सो वेब स्टोर का लिंक भी नीचे दे दूंगा ताकि आप सीधे चले जाओ और वैसे आप यहाँ पे भी टाइप कर सकते हो। तो सबसे पहला जो हमारा एक्सटेंशन है वो है ओवरले ट्रांसलेट। और देखो ये एक एक्सटेंशन में गागर में सागर टूल है। गागर में सागर टूल कैसे है कि यहाँ पे अक्सर करके जब मानो कि हमें ये पैराग्राफ का translate करना होता है, किसी और पैराग्राफ को translate करना होता है, तो हमें वो पैराग्राफ कॉपी करना होता है और कॉपी करने के बाद में हमें गूगल ट्रांसलेट ओपन करना होता है। देखो मैंने तो यहाँ पे बुकमार्क भी लगा रखा है, कभी-कभी ज़रूरत पड़ती है, फिर पेस्ट करते हैं, फिर यहाँ पे उसको translate करते हैं। ऐसे करके बहुत सारे ऐसे शब्द हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें अलग-अलग भाषाओं में हमें मिलती हैं। कभी-कभी किसी और प्रादेशिक भाषा का translate भी हमें देखना पड़ता है। लेकिन इस टूल की मदद से आप ये सारी चीज़ें बहुत ही क्विकली कर सकते हो। अब ये टूल मैंने इंस्टॉल कर लिया क्रोम में एंड यहाँ से जैसे इस पैराग्राफ को मैं सेलेक्ट करूँगा तो देखो नीचे एक हाईलाइट आ जाएगा इसी टूल का। जैसे ये च-, अ, मैं दो लाइन भी सेलेक्ट करूँगा तो ये हाईलाइट मुझे यहाँ पे दिख जाएगा।
आपको करना क्या है, आपको सिंपल सेलेक्ट करना है, इस पर क्लिक कर देना है, आपको तुरंत यहाँ पे जो translate है वो होके मिल जाएगा। और कॉपी करने के लिए आप इस बटन पे क्लिक करिए। अब जहाँ चाहें आप इसको पेस्ट कर सकते हैं। तो अब इसको सेट कैसे करना है कि मैं क्लिक करूं और हिंदी में ही translate हो जाए, चाहे वो कोई भी भाषा हो। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है इस extension पे। ये वैसे आपको यहाँ भी मिल जाएगा, ये गया। एंड यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट ट्रांसलेशन language पे जाके अपनी जो डिफ़ॉल्ट language है वो सिलेक्ट करनी है। अगर आपकी इंग्लिश है तो इंग्लिश सेलेक्ट कर लीजिए, अगर हिंदी है तो हिंदी सेलेक्ट कर लीजिए। इसके अलावा कंप्लीट गूगल translate के जितने भी ऑप्शन हैं, जैसे गूगल translate यहाँ आपको मिल ही जाएगा सीधे सीधे। आप इमेज को भी translate करा सकते हैं। अगर इमेज है आपके कंप्यूटर में कोई जिसमें इंग्लिश में कुछ लिखा हुआ है, एक इमेज मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे जो अपनी इमेज है उसको ड्रैग करके लेके आ सकता हूँ या अपने कंप्यूटर से ब्राउज़ भी कर सकता हूँ। तो मैंने कंप्यूटर से ब्राउज़ किया, अगर मेरी इमेज के अंदर कोई टेक्स्ट होगा तो ये उसको इस तरह से एआई की मदद से यहाँ पे translate भी करके आपको दे देगा। यहाँ पे आप देखो मेन कंटेंट है और यहाँ पे आप देखो जो translate कंटेंट है। अब जो translate आपने किया है उस टेक्स्ट को भी आप यहाँ से कॉपी कर सकते हो एंड जहाँ चाहे वहाँ पे उस टेक्स्ट को पेस्ट कर सकते हो। तो एक बढ़िया टूल है, आप इमेज के अंदर से भी टेक्स्ट को कॉपी पेस्ट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपके कोई डॉक्यूमेंट है, कोई इंग्लिश में है, PDF फाइल है या जो भी है, आप देखो यहाँ पे डॉक फाइल, PDF फाइल, आपका एक्सेल की फाइल और पावर पॉइंट की फाइल को भी यहाँ पे अपलोड करके उसे translate कर सकते हो। एंड सीधे सीधे आप वेबसाइट का यूआरएल, जैसे मैं यही दे देता हूँ अभी, यहाँ पे पेस्ट करके और जैसे इस बटन पे क्लिक करोगे तो कंप्लीट जो वेब पेज है वही translate होके आपके पास आपकी भाषा में आपके सामने आ जाएगा, भले ही वो इंग्लिश में या और किसी भाषा में हो। एक और चीज़, यहाँ से आप सेम जो ट्रांसलेशन हुआ है उसका PDF भी download कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरा PDF download होके भी आ जाएगा। सो, ये था हमारा पहला Chrome extension और आशा करता हूँ कि इसके जो फीचर्स हैं वो आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। अब बढ़ते हैं अपने दूसरे extension की तरफ और इसका नाम है PDF Smart Box। अब PDF Smart Box इसको क्यों कहते हैं ये भी आप समझ जाओगे। आपका कोई भी डॉक्यूमेंट आपको PDF में convert करना है, ऑफिस डॉक्यूमेंट, तो आप इस पर क्लिक करो और इस पर यहाँ पे क्लिक कर दो। अब आपकी जो फाइल है उसको यहाँ पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लो। तो यहाँ पे मैं ऑफिस की कोई भी एक फ़ाइल ले लेता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास कुछ एक्सेल के शॉर्टकट हैं, मैं उनको डबल क्लिक करके यहाँ लेके आता हूँ। ये एम एस एक्सेल की फाइल है एंड यहाँ पे मैं कन्वर्ट का बटन प्रेस करूँगा, कुछ टाइम लेगा और सारी जितनी भी शीट्स हैं मेरे पास एम एस एक्सेल की वो कन्वर्ट होके मेरे पास PDF फॉर्मेट में आ जाएंगी। देखिए यहाँ पे ये फाइल कन्वर्ट होके आ गई है। मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। देखो ये मेरी एक्सेल की फाइल थी जो PDF में कन्वर्ट हो गई है।
इसी तरह से इसी में हमें ये दूसरा टूल मिलता है जिसका नाम है मर्ज पीडीएफ फाइल। तो आपकी दो पीडीएफ फाइल को एक पीडीएफ फाइल में मर्ज करने का काम करेगा। और ऐसा ही नहीं कि दो हों, आप यहाँ पे बस क्लिक करते जाओ और जितने सारे बॉक्सेस बनते जाएंगे उतनी सारी फाइलें आप यहाँ पे ऐड करा सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक फाइल पीडीएफ की यहाँ पे क्लिक करूँगा, एक फाइल पीडीएफ की यहाँ पे लूँगा एंड एक फाइल यहाँ पे लूँगा। मैं चार फाइलें ले लेता हूँ। ये चार फाइलें मैंने ले ली हैं एंड यहाँ से मर्ज पे क्लिक करूँगा और एक सेकंड के अंदर ये चारों फाइलें मेरी यहाँ पे मर्ज होके आ जाएंगी। तो मैंने यहाँ पे एक्सेल की फाइल भी ली थी, फिर उसके बाद में मैंने वर्ड की ली थी, कई सारी एक्सेल्स को मैंने पीडीएफ में कन्वर्ट भी किया था। तो आप देखो काफ़ी सारी जो फाइलें हैं मेरे पास मर्ज होके आ गई। एंड इसमें जो चौथा टूल है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अगर आपको एक पीडीएफ और एक इमेज आपस में कनेक्ट करनी है एक ही पीडीएफ फाइल में, तो आप ऐसा कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले हम एक पीडीएफ फाइल को सिलेक्ट करेंगे एंड दूसरे में हम एक इमेज फाइल जो अभी हमने डाउनलोड की थी उसको सेलेक्ट करेंगे और एक क्लिक यहाँ पे दबाएंगे और क्लिक करते ही आप देखो इमेज मेरी पीडीएफ के साथ में अटैच होके आ जाएगी। तो आपको समझ में आ गया। सो, ये कितना इंटरेस्टिंग टूल है आपको समझ में आ गया होगा। तो ये दूसरा extension था हमारे पास में। तो अब बढ़ते हैं अपने तीसरे extension की तरफ जो कि स्क्रीन रिकॉर्डर और Screen Capture ऐप की तरह काम करता है और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। देखो दो टूल यहाँ पे मिल जाते हैं, यानी दो टैब मिल जाते हैं। अब पहले टैब को और दूसरे टैब को दोनों को समझाऊंगा। अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो कितना इंपॉर्टेंट है, अगर आप Screenshot ले रहे हो तो कितना इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इस पूरी वेबसाइट का Screenshot लेना है तो आपको सिर्फ इस बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो ऑटो स्क्रॉल होगा और आपके पूरी वेबसाइट का एक Screenshot अपने आप से ये टूल ले लेगा। इसी तरह से अगर आपको विजिबल एरिया का Screenshot लेना है तो आपको यहाँ पे ऑल्ट ए प्रेस कर देना है या फिर आपको इस बटन पे क्लिक कर देना है। तो मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा और देखो विजिबल एरिया का जो Screenshot है वो आपके सामने आ जाएगा। आप इसको सेव एज पीडीएफ या सेव एज इमेज भी कर सकते हो। और यहाँ पे देखो अलग अलग टूल्स भी दिए हैं, अगर आपको कुछ यहाँ पे एडिट करना है तो आप साथ के साथ कर सकते हो और इसको यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। जो हमारा तीसरा ऑप्शन है, मैं दोबारा से इसको रिफ्रेश करा लूँगा इस तरह से। एंड जो हमारा यहाँ पे तीसरा ऑप्शन है वो है सेलेक्टेड एरिया के लिए। अब एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन और भी है। अब ये वेब पेज आपको कहीं से एडिट करना है तो सिर्फ यहाँ पे क्लिक करो, edit web page text content, click कर दिया और देखो अब आप इसको रिफ्रेश नहीं करोगे। अब जैसे ये कंप्यूटर मुझे एडिट करना है तो कंप्यूटर की जगह मानो मुझे अपना नाम लिखना है इस वेब पेज पे, सेम इसी फॉन्ट में। तो देखिए मैंने यहाँ पे कंप्यूटर की जगह अपना नाम लिख दिया। एंड मानिए यहाँ पे मुझे कुछ लिखना है इस फॉन्ट की जगह, तो देखो सेम वही फॉन्ट मुझे यहाँ पे मिल जाएगा।
मैं यहाँ पे लिख दूंगा, ठीक है। अब देखिए मैंने अपने नाम किया कि computer Bhardwaj is a machine लिख दिया। अगर आपको ये इसकी जगह कुछ चेंज करना है या इसकी जगह कुछ चेंज करना है, इस इमेज को उठा के कहीं और रखना है, इस इमेज को हटा के कहीं और रखना है तो आप रख सकते हो। इसकी जगह कुछ और टाइप करना है तो आप कर सकते हो। तो इस तरह से आप वेब पेज को भी एडिट कर सकते हो सेम टाइम पे एंड डाउनलोड कर सकते हो। तो अब आ जाते हैं अपने दूसरे ऑप्शन पे जो वेबकैम के साथ में काम करता है आपकी स्क्रीन को रिकॉर्ड करने में। तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, पहला मिलेगा डेस्कटॉप का, फिर दिस टैब एंड फिर कैमरा। तो यहाँ पे अगर आपके कंप्यूटर के साथ में वेबकैम अटैच है या लैपटॉप के साथ में वेबकैम अटैच है तो ये टूल जो है बहुत अच्छे से काम करेगा। तो यहाँ पे आपको कैमरा का ऑप्शन मिल जाता है, मैंने कैमरा अटैच कर रखा है। अगर माइक अटैच कर रखा है तो माइक का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको जब आप रिकॉर्डिंग शुरू करोगे तो काउंटडाउन का ऑप्शन मिलेगा एंड यहाँ पे आपको शो ऑटोनेशन टूल का ऑप्शन मिलेगा। मैं दिखा दूंगा कि कैसे काम करेगा। तो यहाँ पे हमने कैमरा लगा रखा है, डेस्कटॉप लगा रखा है। अब यहाँ से हम स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे। अब जिस भी टैब को रिकॉर्ड करना है उस टैब को हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। देखो मेरा वेबकैम साइड में आपको दिख रहा होगा यहाँ पे नीचे, एंड वो आ जाएगा। अब यहाँ पे मैंने ये टैब लिया है, इस टैब को रिकॉर्ड करने के लिए हम सिर्फ यहाँ से शेयर का बटन दबाएंगे और ये रिकॉर्डिंग मेरी शुरू हो जाएगी। नीचे आपको यहाँ पे ऑटोनेशंस दिखेंगे, आप चाहे तो यहाँ पे पेंसिल चला सकते हो, आप चाहे तो यहाँ पे कहीं पे भी स्क्वायर बना सकते हो इस तरह से। कहीं पे अगर आपको एरो बनाना है तो बना सकते हो, कुछ भी पढ़ा रहे हो आप। इसके अलावा अगर आपको ये सारी चीज़ें मिटानी है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ये सब कुछ मिट जाएगा। एंड आपको रिकॉर्डिंग स्टॉप करनी है तो यहाँ से आप कर सकते हो। ये रिकॉर्डिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी। इसको एम पी फोर फॉर्मेट में आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से ये जो टूल है ये मुझे लगता है कि बहुत यूजफुल टूल रहेगा। कैमरे केवल रिकॉर्डिंग करना चाह रहे हो तो आप यहाँ से कर सकते हो। यहाँ से आप रिकॉर्डिंग शुरू करोगे तो आपके जो वेब कैम की रिकॉर्डिंग है वो शुरू हो जाएगी। यहाँ से आपकी ये जो टैब है, अगर जो टैब अभी मैंने ओपन कर रखा है इसको रिकॉर्ड करना है तो ये टैब वाले फीचर पे क्लिक करो और रिकॉर्डिंग ऑन कर दो तो रिकॉर्डिंग ऑन हो जाएगी। तो इस तरह से ये जो extension है ये बहुत काम का है और मुझे लगता है कि यह आपको भी पसंद आएगा। पसंद आए तो नीचे कमेंट करके बता देना। इसके बाद में जो चौथा extension हमारा है वो भी बहुत खूबसूरत है और इसका नाम है प्रिंटर फ्रेंडली। अब देखो जब आप किसी भी वेब पेज का प्रिंट आउट निकालते हो तो आपके प्रिंट आउट में ढेर सारी चीज़ें आ जाती हैं। इसमें तो चलो ऐड नहीं है, लेकिन बहुत सारी वेबसाइट्स में एड्स भी होते हैं और वो एक नीट एंड क्लीन अगर आपको प्रिंट आउट चाहिए, केवल कंटेंट ही चाहिए, तब आप इस extension को यूज़ करो। बहुत खूबसूरत extension है, PDF में तो कन्वर्ट करता ही है, उसको प्रिंटर फ्रेंडली भी बनाता है। तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे एंड जैसे क्लिक करोगे तो तीन ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, प्रिंट, PDF और ईमेल का। और ये वेब पेज आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। और आपको लगता है कि प्रिंटिंग में इन चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है तो यहाँ पे जैसे आप आओगे तो एक सिलेक्शन आपको दिखाई देगा। आपको इमेजेस नहीं चाहिए, आप हटा दो इमेजेस को।
आपको ये ऊपर वाला जो सेक्शन है ये नहीं चाहिए, इसको हटा दो। अब नीचे देखो, अगर कोई ज़रूरी काम की कोई चीज़ है तो रखो, अदरवाइज़ आप ये डिलीट वाले जो सेक्शन का यूज़ करके उन चीज़ों को अपने प्रिंट आउट से हटा सकते हो। तो प्रिंट करते समय ही आप इतनी सारी चीज़ों को अपने प्रिंटिंग एरिया से हटा सकते हो और यहाँ पे जो काम की चीज़ें हैं सिर्फ वही प्रिंट होंगी। तो देखो मैंने ये काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं ये यहाँ से मैं हटाता जा रहा हूँ जिनकी मुझे ज़रूरत नहीं है या जो बेकार की चीज़ें हैं। तो मुझे एक neat and clean print out यहाँ पे मिल जाएगा। पीछे इतने सारे लिंक हैं, ये नहीं चाहिए, ये पूरे मैंने यहाँ से हटा दिए। सोर्स और रेफरेंस वाले जितने भी सेक्शन हैं ये मुझे मान लीजिए नहीं चाहिए, तो मैं इन सबको यहाँ से एक एक करके डिलीट कर दूंगा, ठीक है, जिससे मेरा जो प्रिंटिंग एरिया है वो बचेगा। तो ये मैं यहाँ पे इस तरह से निकाल सकता हूँ। उसके बाद अगर मुझे यहाँ से PDF इसको बनाना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। PDF में यहाँ पे ए फोर साइज़ अपने आप आ जाएगा और जो PDF है वो यहाँ पे डाउनलोड होनी शुरू हो जाएगी। देखिए यह डाउनलोड माई PDF एंड यहाँ पे देखो ये PDF मेरे पास अभी जो विकीपीडिया वाले पेज की है वो आ गई और जो सारी चीज़ें मैंने हटाई थी वो यहाँ से खुद ब खुद हट गई हैं। नीचे वाला जो एरिया है वो नहीं आया है। तो कुल मिला के बात ये है कि गूगल क्रोम वैसे तो बहुत बढ़िया है, लेकिन कुछ टूल्स गूगल क्रोम के साथ में ऐसे हैं, कुछ एक्सटेंशंस ऐसे हैं जो आपके बहुत काम आने वाले हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो के अंदर बताए गए सारे एक्सटेंशन आपके बहुत काम के रहे होंगे। अगर इसी तरह की वीडियोज़ आप आगे भी देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके बताइए, मैं हमेशा आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आता रहूँगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।